फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ओरियो मैंगो पुडिंग की रेसिपी, जिसे बच्चे बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं, और उसके साथ मैंगो मस्तानी। दोनों ही रेसिपी बहुत ही मज़ेदार है और बनाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के आम को काट के ले लिया है। अब मैं इसे ग्राइंडिंग जार में ऐड कर रही हूँ और साथ में ही मैं इसमें ले रही हूँ तीन बड़े चम्मच चीनी। अगर आम बहुत ज़्यादा खट्टे हैं तो आप चीनी की मात्रा थोड़ा बढ़ा सकते हैं और इसे हम प्यूरी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो आम को मैंने पीस लिया है। अब मैं इसमें से तीन बड़े चम्मच मैंगो पल्प जो है निकाल कर बाउल में रख ले रही हूँ, जिससे हम ओरियो पुडिंग बनाएंगे। और बाकी का जो बचा हुआ पल्प है उसमें हम ऐड करेंगे आइस क्यूब। तो यहाँ पे मैं चार से पाँच आइस क्यूब ले रही हूँ। सेक के लिए मैंगो जो है थोड़ा सा चिल्ड चाहिए, तो मैं इसे फिर से एक बार ग्राइंड कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने आइस क्यूब ऐड करके और इसे फिर से पीस लिया है। इसे भी हमें थोड़ा गाढ़ा ही रखना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। मैंने यहाँ पे एक ओरियो का पैकेट लिया है। तो ओरियो के पैकेट का जो बिस्किट है इसका क्रीम हम निकाल लेंगे। तो इस तरह से बिस्किट को अलग करिए और नाइफ या स्पून की सहायता से इसका क्रीम जो है हम एक बाउल में अलग निकाल कर रख लेंगे, जिसे हम बाद में यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने सभी बिस्किट के क्रीम निकाल लिए हैं और जो बिस्किट है इसे हम जार में ऐड करेंगे और इसे हम फाइन सा पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने बिस्किट का फाइन सा पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। मैं इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ। और अब हम जो क्रीम निकाल के रखे हैं उसमें लेंगे एक छोटी चम्मच गर्म दूध और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये क्रीम के जैसा बन के तैयार हो जाएगा। तो देखिए एकदम परफेक्ट ये बन गया है। अब मैं इसे साइड में रख ले रही हूँ। अब हम पुडिंग बनाएंगे। इसके लिए आप कोई भी कप या ग्लास ले लीजिए और इस तरह से जो हमने ओरियो बिस्किट का पाउडर बनाया है उसे दो से तीन चम्मच ऐड करेंगे और अच्छे से इस तरह से सेट कर लेंगे। और ऊपर से जो हमने गाढ़ा वाला मैंगो पल्प निकाल के रखा था बाउल में उसे हम तीन से चार चम्मच ग्लास में ऐड करेंगे और अच्छे से चारों तरफ से इसे हम सेट कर लेंगे। और इसके ऊपर से फिर से हम ओरियो का जो पाउडर है उसे ऐड कर लेंगे। हल्के हल्के हाथों से इसे हम प्रेस करेंगे जिससे कि ये सेट हो जाए। और मैंने यहाँ पे लिया है मैंगो आइसक्रीम। आप मैंगो आइसक्रीम की जगह वेनिला आइसक्रीम भी ले सकते हैं। और जो हमने ओरियो का क्रीम रखा था उसे हम ऐड कर लेंगे, थोड़ा सा ओरियो का पाउडर और फिर ओरियो बिस्किट से गार्निश कर लेंगे। तो ये हमारी मैंगो ओरियो पुडिंग जो है बन के तैयार हो गई है। अब हम मैंगो मस्तानी बनाएंगे। उसके लिए ग्लास में हम एक छोटी चम्मच टूटी फूटी या फिर मैंगो के कटे हुए पीसेस ऐड कर लेंगे और जो हमने mango shake बनाया है उसे ऐड कर लेंगे। और इसके ऊपर से मैंगो आइसक्रीम और थोड़ी सी टूटी फूटी सेक या फिर कटे हुए ड्राई फ्रूट से गार्निश कर लेंगे। तो ये हमारी मैंगो मस्तानी जो है बनके तैयार हो गई है। तो ये हमारी जो दोनों ही रेसिपी है बहुत ही मज़ेदार है। इस रेसिपी को आप पर ज़रूर ट्राई करें।
और आपको कैसी लगी हमें कमेंट में बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें।